Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो यहाँ पे बात करने वाले पार्ट वन में निफ्टी की मोमेंटम एंड इंट्राडे स्टॉक्स, थोड़ा फोकस करना आज इंपॉर्टेंट है। एंड पार्ट टू में देखो मैंने यस्टरडे माजगन डॉक कवर नहीं किया था, ठीक है भाई, फ्लो फ्लो में मैं मतलब बोलते हैं ना सिखाने के लिए इतना डीप चला गया था कि मैं मिस कर गया था एक स्टॉक, लेकिन I am sure आप लोगों ने कुछ ना कुछ सीखा जरूर होगा इस वीडियो से, ठीक है, तो कवर कर लेंगे पार्ट टू में। चलिए फटाफट बात करते हैं पार्ट वन। सर आज क्या हुआ, देखो शॉर्ट एंड सिंपल में देखो निफ्टी ने इनर कैंडल बनाई है, प्रीवियस डे को इतना बड़ा फॉल के बाद एक छोटा इनर कैंडल बनाया है। जो आप ध्यान से देखोगे तो मिड कैप्स में फॉल थे, वैसे बैंक्स में फॉल था, लेकिन रिलायंस की वजह से निफ्टी में फॉल नहीं था, ठीक है। और अगर आप देखोगे बैंक्स भी, तो बैंक्स ने भी हालांकि फॉल जरूर किया, लेकिन नीचे के लेवल से एक पॉज कैंडल जरूर बनाई है। मैंने आपको बताया था ना कि बैंक निफ्टी में एक सपोर्ट है 44,800 एंड 44,400 से लेके 500 के बीच में, दो बड़े सपोर्ट्स हैं, ठीक है। तो सी निफ्टी कैसा बना रहा है, बैंक निफ्टी कैसा बना रहा है, देखो एक मो, ये फॉल, ये फॉल, और मे बी शायद यहां से एक अप मूव स्टार्ट कर दे, ठीक है, पोल एंड फ्लैग पैटर्न जैसा, क्योंकि आप सभी को पता है कि ऊपर के लेवल से जो प्रॉफिट बुकिंग आई थी वो ओवरबॉट बोलते हैं ना, PCR ratio, put call ratio, उसकी वजह से आई थी। एंड अगर आप देखोगे एफआई की खरीदारी वापस आती हुई दिखाई दी है, डीआई ने भी खरीदारी की है, आप देखोगे तो फिर फॉल कहां पे हुआ, क्वेश्चन आता है ना कि सर फॉल कहां पे हुआ। तो शॉर्ट एंड सिंपल में मे बी मिड कैप्स के अंदर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हुई होगी एंड बाकी निफ्टी बैंक निफ्टी के कुछ स्टॉक्स में खरीदारी की होगी, ठीक है। और रिलायंस ऊपर गया तो स्पेशली उसमें तो की होगी डेफिनेटली, क्योंकि भाई इतना बड़ा हैवी वेटेज है तो भाई मोमेंटम के लिए हैवी स्टॉक्स चाहिए, हैवी फंड्स चाहिए, ठीक है। चलिए बात रखते हैं साइड पे, सर करे क्या कल, ठीक है, करे क्या। सी शॉर्ट एंड सिंपल में आप ये समझो कि ये जो स्विंग ब्रेक किया था, हम लोग ने डिस्कस किया था कि अगर ये स्विंग ब्रेक करता है तो हम लोग देखेंगे, देखेंगे सोचेंगे यहाँ पे खरीदारी करने के लिए। इसने क्या किया, फॉल्स ब्रेकआउट किया। एंड देखो आज ये इंपॉर्टेंट है, सुनो रिटेल इन्वेस्टर, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। आजकल पता है क्या हो रहा है, फेक ब्रेकआउट या फेक ब्रेकडाउन भी होता है बहुत सारा, ठीक है। मतलब ऐसा लगता है कि ये ब्रेकआउट हो गया और यहाँ से ब्रेकडाउन हो जाता है। आज भी अगर आप देखोगे लास्ट मोमेंट में निफ्टी ने 44,000, बैंक निफ्टी ने 44,800 ब्रेक किया था, करीब 80 पॉइंट नीचे गया, वापस रिकवर कर गया। तो बोलते हैं ना फेक ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट, ऐसा बहुत चल रहा है मार्केट में, तो थोड़ा केयरफुल रहना मार्केट में, ये आपका स्टॉप लॉस हिट करवा सकता है।
ठीक है, तो अभी क्या हो सकता है, देखो शॉर्ट एंड सिंपल में मुझे क्लियर कट व्यू दिखाई दे रहा है कि मार्केट ओवरसोल्ड है। पुट कॉल रेशियो मैंने चेक किया था, काफी ओवरसोल्ड हो चुका है। यहाँ से मुझे रिकवरी दिखाई दे रही है। तो अगर आप देखोगे fall pull back fall pull back fall, और अगर इस बार ये गया तो शायद ये ब्रेकआउट अच्छा खासा कर सकता है। तो मैं आपको बोलूंगा कि यहाँ पे बाय ऑन डिप्स करना स्टार्ट कर दो थोड़ा बहुत, ठीक है। आपका फर्स्ट बाइंग होना चाहिए, मान लो उन्नीस तीन सौ तीस के आसपास होता है वो, कल अगर ये लेवल के आसपास आया। सेकंड बाइंग लेवल होना चाहिए आपका उन्नीस हजार दो सौ, दो सौ, दो सौ दस के आसपास, और अगर उससे और नीचे जाए तो हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए उन्नीस हजार सौ। यहाँ पे ये दो लेवल के आसपास खरीदारी होनी चाहिए, यानी कि उन्नीस तीन सौ, उन्नीस दो सौ के आसपास खरीदारी होनी चाहिए। यहाँ से ऊपर जाना चाहिए और वापस उन्नीस पाँच सौ को टेस्ट करना चाहिए। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ऊपर जो ब्लू स्काई है वो उन्नीस छह सौ तक है, तो मे बी शायद ये उन्नीस छह सौ तक वापस टच करे, ठीक है। तो मोटा मोटा नीचे के लेवल पे खरीदारी आती हुई दिखाई दी है। तो अपनी रिस्क कैपेसिटी के हिसाब से ट्राई करना, ठीक है। मुझे क्लियर कट यहाँ पे एक पैटर्न दिखाई दे रही है, आई बात समझ में? देखो शॉर्ट एंड सिंपल में अगर बैंक निफ्टी निफ्टी को गिरना होता तो आराम से वो गिर सकता था आज। कल भी यहाँ पे डाउ जोन्स गिरा था तो आज वो आराम से गिर सकता था, ठीक है, आराम से यहाँ पे लेवल ब्रेक कर सकता था, लेकिन निफ्टी ने एक पॉज कैंडल बनाई है, ठीक है। तो ये थोड़ा आपको फोकस जरूर करना चाहिए। नेक्स्ट देखो थोड़ा और ध्यान में रखना, आज आप देखोगे डाउ जोन्स रिकवर करता हुआ दिखाई दिया है। कल 180 पॉइंट्स गिरा था, आज 144 रिकवर है। हालांकि आज भी कोई डाउ जोन्स में डेटा आने वाले हैं, ठीक है, लेकिन ये पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दिया है। ऊपर के लेवल से देखो थोड़ा ये भी बताना चाहूंगा, ये भी फोकस कर लेना। मिड कैप्स जो गिरे हैं ना, यहाँ पे आपको मिड कैप्स में बहुत पैनिक लग रहा था जब मिड कैप्स पिछले कुछ दिनों पहले गिरे थे। आज जो मिड कैप्स गिरे उतना पैनिक वाला नहीं है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा लग रहा है पॉज कैंडल बना रहे हैं मिड कैप्स। तो मिड कैप्स को देख के भी आपको आइडिया आनी चाहिए कि शायद यहां से खरीदारी हो सकती है, ठीक है। तो मैं आपको बोलूंगा शॉर्ट एंड सिंपल में बाय ऑन डिप्स और कुछ नहीं। ओके, बैंक निफ्टी का लेवल क्या होना चाहिए? बैंक निफ्टी का लेवल है 44,800 सपोर्ट एंड 44,500 के आसपास आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए 44,200 का, ठीक है। एंड यहां से एक बड़ी मोमेंटम आ सकती है जो जा सकता है यहां तक, ये जो लेवल है ना यहां तक जा सकता है। हालांकि मेरी ड्राइंग खराब है लेकिन आप समझ सकते हैं मैं क्या बोल रहा हूं, कहां तक जा सकता है, ठीक है। और अगर आप लेवल पूछे तो 45,300 के आसपास बैंक निफ्टी जा सकता है पोजिशनली डेफिनेटली, ठीक है। तो मुझे लग रहा है कल पॉजिटिव कैंडल बननी चाहिए, फिर देखेंगे मार्केट नीचे क्या आता है तो यहाँ पे बाय ऑन डिप्स आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं।
ठीक है, वैसे भी फर्स्ट सपोर्ट है भाई, ब्रेकआउट के बाद फर्स्ट सपोर्ट ये ले रहा है, तो ऐसा तो थोड़ी है पागल ही हो जाएगा, गिरने लगेगा। ठीक है, अगर गिरना होता तो इतना बड़ा ब्रेकआउट भी नहीं करता ना, बेवकूफ थोड़ी है कोई लोग। क्लियर? तो सपोर्ट फर्स्ट सपोर्ट ले रहा है, ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी चाहिए। लास्ट फ्राइडे को भी उन्नीस तीन सौ ब्रेक नहीं किया था, आज आज भी उन्नीस तीन सौ ब्रेक नहीं किया, तो ये फर्स्ट सपोर्ट है। ठीक है, ये बात आप लोगों के माइंड में होनी चाहिए। होप मेंबर्स आज का पॉइंट समझ में आ रहा है। चलिए बात करते हैं इंट्राडे स्टॉक। सबसे पहला देखो मेंबर्स, आज थोड़े हेल्थ इश्यूज है, इसकी वजह से ज्यादा वीडियोस नहीं हो रहे। ठीक है, मैं भी फर्स्ट पार्ट आज नहीं रखने वाला था हेल्थ इश्यूज की वजह से, लेकिन समहाउ ट्राई कर रहा हूँ आप लोगों को समझाने की किसी भी तरह। चलिए फर्स्ट हो जाता है बालकृष्ण इंडस्ट्रीज। अब देखो मेरे थोड़े हेल्थ इश्यूज यहाँ पे दो बजे मुझे थोड़ा मतलब हेडेक हो रहा था, वरना मैं ये स्टॉक ट्राई करता शायद क्लाइंट्स को दे देता एज अ एस टी बी टी। मुझे यहाँ पे एक ब्रेकडाउन दिखाई दे रहा है, टू टू सेवन सिक्स के नीचे जाते स्टॉक में ब्रेकडाउन आ सकता है, स्टॉक जा सकता है डबल टू जीरो जीरो तक जा सकता है। ठीक है, काफी बड़ा ब्रेकडाउन दिखाई दे रहा है, काफी स्ट्रॉन्ग ब्रेकडाउन है। अगर ये टूटा तो ये स्टॉक से यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, इसको फोकस कीजिएगा, वॉच लिस्ट पर रखिएगा, बंदा ब्रेकडाउन कर सकता है। सेकेंड स्टॉक हो चुका है इंडिया बुल्स। देखो इंडिया बुल्स क्या कर रहा है, इंडिया बुल्स रेंज एक थी वो ब्रेक कर रहा है, 125 के नीचे हम लोग शॉर्ट करेंगे, 121 तक के स्टॉक में टारगेट आ सकती है। अगर 125 ब्रेक हुआ तो, अगर नहीं हुआ तो अवॉइड करेंगे, लेकिन जिस तरह से ऊपर टाइम स्पेंड करा था ऐसा लग रहा है ये ब्रेकडाउन करेगा ही करेगा, ठीक है, तो फोकस कीजिएगा। तीसरा स्टॉक है ग्लेनमार्क। अब देखो ग्लेनमार्क ने वर्टिकल रैली करने के बाद काफी टाइम के बाद ये ब्रेकडाउन कर रहा है और ये वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकडाउन कर रहा है। जैसे कि आप देखो यहाँ पे, यहाँ पे फॉल था लेकिन इतना वॉल्यूम नहीं था, यहाँ पे फॉल था ये वाला, लेकिन अब ये थोड़ा प्रॉपर फॉल दिखाई दे रहा है। प्रीवियस देखो बियरिश एंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न बनी है, सिक्स सिक्स टू के नीचे हम लोग शॉर्ट करेंगे, ठीक है, 650 तक के हमारे टारगेट हो सकती है। इसको फोकस कीजिएगा, वॉच लिस्ट पर रखिएगा। आई बात समझ में? तो ये तीन स्टॉक है ब्रेकडाउन के साइड, फोकस कीजिएगा, शायद आपको कुछ ट्रेड्स अच्छे मिल सकते हैं, ठीक है। एंड हाँ, अगर टारगेट अचीव हो जाए कि टारगेट के पास आ जाए, रिस्क कैपेसिटी के हिसाब से प्रॉफिट बुक करते रहेगा, क्योंकि स्टॉक्स बाद में रिवर्स भी होते हैं, ये बात भी गांठ बांधेगा, ठीक है। तो होप आज का वीडियो समझ में होगा, बाकी ये वीडियोस देखिएगा, आपको शायद काम आएगा। बहुत लोगों ने वीडियो देखा है, पसंद किया है। एंड टेलीग्राम में नहीं है, जाके जुड़ेगा, सर्च करना है my stock market funda Telegram के अंदर। सत्रह हजार मेंबर्स है। बीटीएसटी आज नहीं दिया था मार्केट कंडीशन की वजह से, लेकिन ट्राई करूंगा, जरूर देने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।